हे दोस्तों, मैं Chirag एक वीडियो के साथ। तो आज हम देख रहे हैं TDS की फोर्थ वीडियो। पिछली वीडियो यानी थर्ड वीडियो में आपने चार सेक्शन कवर किए थे। पहला सेक्शन था 194B जो कि lottery, crossword puzzle, card game की बात करता है। फिर देखा था आपने 194 डबल बी जो कि विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेसेस की बात करता है। फिर देखा था 194C जो कि rent to contractor sub contractor की बात करता है। और लास्ट में देखा था 194D जो कि इंश्योरेंस एजेंट के कमीशन की बात करता है, जिसमें आपने पाँच परसेंट और दस परसेंट देखा। जो रेसिडेंट है अदर देन डोमेस्टिक कंपनी तो पाँच परसेंट, और अगर डोमेस्टिक कंपनी है एजेंट के फॉर्म में तो दस परसेंट TDS कटेगा, ठीक है। और आपको पता है कि अगर इंश्योरेंस कमीशन पंद्रह हज़ार तक का है तो TDS नहीं कटेगा, ये आपको पता है। अब देखिए आज की वीडियो में आगे के सेक्शन कवर कर रहे हैं, जिसमें पहला सेक्शन है सेक्शन 194DA अमेंडेड है। इसमें क्या चेंज है आपको पता चल जाएंगे आगे। इसमें देखिए नेचर ऑफ पेमेंट क्या है, payment of maturity amount of life insurance policy. एक पर्सन है जिसने लाइफ इंश्योरेंस करवा रखी है, मैच्योरिटी पर अमाउंट मिलेगा तो उस पर क्या करना पड़ेगा, TDS कटवाना पड़ेगा, यानी TDS देना पड़ेगा। तो वही जनरली इस केस में दे रखा है। डिडक्टर कौन है, इंश्योरेंस कंपनीज। रिसिपेंट कौन है, एक रेसिडेंट पर्सन, ठीक है। रेट क्या है, इकतीस अगस्त उन्नीस तक एक परसेंट थी, ना कोई सरचार्ज ना कोई हेल्थ एंड एजुकेशन सेस की बात कर रहा है, पूरे पेमेंट पे। इसका मतलब क्या है कि आपने जितने का सम अश्योर्ड करा रखा है, जैसे मान के चलिए कि आप प्रीमियम पे करते हो fifty thousand rupees per month का, जैसे भी है पाँच साल की मैच्योरिटी है। अब मान के चलिए कि आपको फिफ्टीन लाख मिलेंगे, क्या मिलेंगे, फिफ्टीन लाख मिलेंगे, प्लस मान के चलिए फिफ्टी थाउजेंड आपको बोनस भी मिल जाएगा, तो टोटल मिला के एंटायर पेमेंट क्या है, फिफ्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, उसका एक परसेंट TDS क्या करना पड़ेगा, आपको देना पड़ेगा, यानी कटवाना पड़ेगा। तो इंश्योरेंस कंपनी काटेगी और जो रेसिपेंट है उसकी इनकम, यही बोल सकते हैं कि मैच्योरिटी पर जो अमाउंट मिल रहा है वो टोटल एक तरीके से इनकम है, ठीक है, उस पर TDS कट रहा है, ये बोल दिया। लेकिन बोल रहा है ऑन और आफ्टर फर्स्ट सितंबर नाइनटीन, यानी एक सितंबर उन्नीस या उसके बाद से ये पाँच परसेंट हो गया, लेकिन पूरे अमाउंट पे नहीं है, ये बोला डिफरेंस के अमाउंट पे, यानी जो इनकम कमाई है उस पर। अब देखिए ये जनरली पूरी इनकम नहीं हुई, क्यों? क्योंकि आप प्रीमियम भी पे कर रहे थे तो ये पूरी इनकम नहीं हुई। तो पहले क्या होता था कि टोटल अमाउंट पे लगता था, जो एक तरीके से क्या हो गया, गलत हो गया। लेकिन देखिए परसेंटेज कम थी, इन्होंने परसेंट बढ़ा तो दी फाइव परसेंट, लेकिन उसमें क्या करा, डिफरेंस के अमाउंट पे। डिफरेंस का अमाउंट का मतलब क्या हुआ कि जो टोटल सम रिसीव्ड हुआ है उसमें से जितना प्रीमियम अभी तक पे किया है, मैच्योरिटी होने तक जो भी प्रीमियम पे किया है, आपको बताया कि जैसे एनुअल प्रीमियम आपका वन लाख बनता है और दस साल तक आपको पे करना है, तो इंटू दस, दस लाख रुपए क्या हो गया, प्रीमियम हो गया ऐसे। तो ये दस लाख प्रीमियम। अब आपको पता है कि मैच्योरिटी पर आपको मिलेंगे कितने, फोर्टीन लाख, तो फोर्टीन लाख माइनस टेन लाख, तो बाकी जो डिफरेंस है फोर लाख, उसका पाँच परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये भी बोल रखा है if it is not exempt under section ten sub section ten D, तो आपको पता है कि जो सम एश्योर्ड होता है उसका ten percent, twenty percent, fifteen percent generally क्या होता है, एग्जेम्प्ट होता है।
ठीक है, अगर जो इंश्योरेंस प्रीमियम का पार्ट है जो कि मैंने बताया कि वन लाख जैसे है, अगर वो इसके अंदर आ रहा है, ठीक है, ten percent of sum assured, twenty percent of sum assured, अगर आपने ये नहीं देखा तो जनरली आप section ten sub section ten D देखिए, फिर आपको पता चल जाएगा कि अगर वो एग्जेम्प्टेड है। देखिए आपको मैंने क्या बताया, अगर एग्जेम्प्ट है तो TDS नहीं कटेगा, अरे अगर एग्जेम्प्ट नहीं है तो TDS कटेगा ही कटेगा। तो यहाँ पे यही बोल रहा है no surcharge health education cess on the income comprise therein, that is after deducting the amount of insurance premium paid by resident assessee from the total sum received. जो जो टोटल सम रिसीव हुआ है फोर्टीन लाख, उसमें से जो इंश्योरेंस प्रीमियम का जो टोटल अमाउंट है वो लेस कर दिया, बाकी जो पार्ट है उस पर पाँच परसेंट TDS कट जाएगा अगर ये एग्जेम्प्ट नहीं है, क्योंकि एग्जेम्प्ट है तो TDS नहीं लगेगा। अब देखिए इसके अलावा एग्जेम्पशन एक और दे रखी है कि अगर जो ये इंश्योरेंस प्रीमियम या सम एश्योर्ड की बात कर रहा है, देखिए क्या बोल रहा है कि लेस देन रुपीज़ वन लाख है on aggregate basis to a person in a financial year, तो उस केस में एग्जेम्पशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे भी मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए एग्जाम्पल समझाने से पहले मैं एक पीडीएफ की तरफ आ जाता हूँ, जो कि जनरली मैंने आपको कवर कराई थी कि इसमें deduction from GTI, deduction from gross total income में एटीसी की डिडक्शन थी। तो उसमें देखिए आप देख सकते हैं ये एलआईसी की बात करता है। तो यहाँ पे देखिए maximum amount of premium eligible for deduction under section 80C। तो यहाँ पे पॉलिसी इशूड की बात कर रहा है up to thirty first March twelve, during previous year twelve thirteen, on और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल थर्टीन। तो आप देख सकते हैं, देखिए अगर कोई अदर पर्सन है या डिसेबल्ड पर्सन तो उसके इसमें ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट अगर आपने जो अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी है वो इकतीस मार्च बारह तक की, या हम ऐसे बोल सकते हैं कि एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले की, ठीक है, क्योंकि एक अप्रैल दो हज़ार बारह के बाद तो टेन परसेंट हो गई। लेकिन हाँ याद रखना कि अगर कोई डिसेबल्ड पर्सन है तो उसके लिए एक अप्रैल दो हज़ार तेरह से बारह तेरह में दस परसेंट थी, बाकी पर्सन के लिए भी दस परसेंट थी, लेकिन अगर डिसेबल्ड पर्सन है तो उसकी इंश्योरेंस पॉलिसी है उस पर एग्जम्पशन कितना है ये बोल रहा है फिफ्टीन परसेंट तक का। कह रहा है maximum amount of premium eligible for deduction under section eighty C, तो कितना हो गया फिफ्टीन परसेंट। अब इसी को आपने रिलेट किया था सेक्शन टेन सबसेक्शन टेन डी से, ठीक है। तो ये यहाँ पर मैं एक और आपको बता देता हूँ प्रोविजन, ये रहा, देखिए ये मैंने कवर कराया था एग्जेम्प्टेड इनकम में, मैच्योरिटी अमाउंट है amount of a life insurance policy section ten sub section ten D. तो यहाँ पे देख सकते हैं issued before first April two thousand three fully exempt, issued on और after first April two thousand three but before first April two thousand twelve, मतलब up to thirty first March two thousand twelve, तो कितना है exempt if premium is less than और equal to twenty percent of sum assured, जितने का सम क्या करा रखा है एश्योर्ड। देखिए सीधी सी बात है, आपको मैच्योरिटी पर कितना मिल रहा है तो जनरली वही एक तरीके से सम एश्योर्ड होगा, लेकिन याद रखना ज़्यादा भी मिल सकता है बोनस के फॉर्म में। तो आपको पहले से ही फिक्स है कि आपको पाँच लाख रुपए मिलेंगे और आप जो प्रीमियम टोटल में पे करोगे वो तीन लाख पे करोगे, क्योंकि आपको बताया कि तीस हज़ार की इंस्टॉलमेंट जारी है, पच्चीस हज़ार की इंस्टॉलमेंट जारी है, तो जनरली जो टोटल प्रीमियम पे होता है वो तीन लाख का होगा और मैच्योरिटी पर आपको कितने मिलेंगे पाँच लाख। एक्स्ट्रा आपको मिल सकते हैं पचास हज़ार रुपये जो बोनस के थ्रू हो सकते हैं, साठ हज़ार मिल सकते हैं, वो बोनस वोनस जो भी इंश्योरेंस कंपनी ने डिसाइड किया है, लेकिन जरूरी नहीं मिले। तो यह बोला है कि जो सम अश्योर्ड है उसका ट्वेंटी परसेंट।
वहाँ तक एग्जाम्प्ट है। लेकिन अगर 2012-13 के दौरान है तो उस केस में क्या है 10%, और ये बोल रहा है कि 1 अप्रैल 2013 या उसके बाद है डिसेबल्ड पर्सन के लिए तो 15%। तो इसका मतलब क्या, जो नॉर्मल पर्सन है अगर वो पॉलिसी लेता है 1 अप्रैल 2012 या उसके बाद, तो उस केस में उसका क्या है, सम एश्योर्ड का 10% तक एग्जेम्प्ट है, सम एश्योर्ड का 10% तक। लेकिन अगर वही डिसेबल्ड पर्सन है तो 12-13 में तो उसका 10% ही है, लेकिन 1 अप्रैल 13 से उसके लिए 15% है। तो नॉर्मल याद रखिए कि 1 अप्रैल 2012 से पहले 20% नॉर्मल बस याद रखिए, 1 अप्रैल 2012 से पहले पॉलिसी ले रखी है तो सम एश्योर्ड का 20% और 1 अप्रैल 2012 है उसके बाद है तो 10%, ऐसे याद रखना है। क्योंकि देखिए डिसेबल्ड पर्सन का याद रखेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। जब हम क्या बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, हम TDS की बात कर रहे हैं, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाता है। अब देखिए एग्जाम्पल करेंगे कवर तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं पर्टिकुलर क्या बोल रहा हूँ। और याद रखना कि जो ये 1 लाख बता रहे हैं, बताया मैंने कि 1 लाख तक एग्जाम्प्ट है, वो कब, अगर मैच्योरिटी पर जो अमाउंट मिल रहा है, मतलब जो सम एश्योर्ड करा रखा है और आपको पता है कि उसमें बोनस वोनस भी इंक्लूड हो सकता है, तो टोटल में आपको कितना मिल रहा है, अगर 1 लाख तक का मिल रहा है तो उस पर TDS नहीं कटेगा। ठीक है, तो दो, दो बेसिस पे TDS नहीं कटेगा, एक तो 1 लाख तक का मैच्योरिटी वैल्यू है तब नहीं कटेगा, और अगर वो एग्जेम्प्ट है under section 10 sub section 10 D, इसका मतलब सम अश्योर्ड का 10% है या 20% है, तो हमें देखो ये देखना पड़ेगा कि पॉलिसी 1 अप्रैल 2012 से पहले की है या 1 अप्रैल 2012 की बात की है, और वो अंदर आ रही है तो अच्छी बात है, एग्जेम्प्ट है, TDS आपका नहीं कटेगा। लेकिन अगर वो बाहर आ रही है, कहने का मतलब एक्सीड कर रही है, तो उस केस में TDS कटेगा ही कटेगा, जो कि क्या कटेगा, 5% कटेगा 1/9/2019 से उसके बाद, और उससे पहले 1% कटता था सारे पेमेंट पे, जबकि यहाँ पे डिफरेंस पे याद रखना। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है examine the applicability of provisions for tax deduction at source under section 194DA in the following cases. Simple रखेंगे, देखिए क्या बोल रहा है, mister A a resident is due to receive 4,50,000 on 31 March 20 towards maturity proceed of LIC policy taken on 1 April 17। यहाँ पे देखिए मैंने अगर आपको पहले पीडीएफ दी हुई है तो उसमें कुछ मिस्टेक्स थी, मैंने उसको सही कर दिया बिल्कुल, यानी उसमें डेट्स की मिस्टेक थी क्योंकि आपको पता है कि हर साल चेंज होता रहता है पार्ट, तो जनरली क्या है कि उसमें मैंने कुछ ईयर चेंज नहीं किए थे, लेकिन इसको मैंने बिल्कुल प्रॉपर कर दिया। For which the sum assured is rupees forty four lakh, क्योंकि आपको पता है कि आपको 4 लाख मिलेंगे, लेकिन मिले कितने, 4,50,000, तो 50,000 मान के चलिए बोनस का पार्ट है। The annual premium कितना है, 1,25,000 एनुअल प्रीमियम। हमें क्या करना है, TDS का पार्ट कवर करना है। तो सबसे पहले देखिए कि एग्जम्पशन मिल रही है या नहीं मिल रही। तो आप देखिए जो सम एश्योर्ड है 4 लाख और पॉलिसी कब ली है वो देख लीजिए। देखिए LIC policy ली है 1 अप्रैल 2017, जो कि 1 अप्रैल 2012 या उसके बाद है, ये तो 1 अप्रैल 2012 या उसके बाद। तो उस केस में आपको पता है कि क्या आता है, 10% ऑफ सम एश्योर्ड, उससे पहले होता तो 20% होता, 10% ऑफ सम एश्योर्ड याद रखना। तो सम एश्योर्ड कितना है, 4 लाख, ना कि 450 याद रखना। ठीक है, ये तो मैच्योरिटी अमाउंट है जो आपको मिलेगा। तो आपको पता है कि सम एश्योर्ड कितने का है, 4 लाख, तो 4 लाख का 10% 40,000, अगर प्रीमियम होता, कहने का मतलब अगर प्रीमियम एनुअल प्रीमियम 35,000 होता, 40,000 होता तो वो एग्जेम्प्ट होता और उस पर TDS का पार्ट भी एप्लीकेबल नहीं होता। लेकिन एनुअल प्रीमियम कितना है, हर साल जो प्रीमियम पे कर रहे हो पॉलिसी का वो 1,25,000 कर रहे हो, जो कि क्या है 10% ऑफ सम एश्योर्ड से ज़्यादा है, यानी 40,000 से ज़्यादा है 1,25,000। ऐसे बोल सकते हैं ना कि 1,25,000 annual premium is greater than 10% of sum assured, ठीक है, ऐसे बोल सकते हैं आप। तो आप देख सकते हैं जो सम एश्योर्ड है वो कितना है, 4 लाख का, उसका 10% 40,000, तो 1,25,000 ज़्यादा है। उस केस में हम बोल सकते हैं कि एग्जम्पशन नहीं मिलेगी मिस्टर ए को और TDS कटेगा। अब ये देखिए कि जनरली जो उसको अमाउंट रिसीव्ड होगा वो कब होगा, 31 मार्च 20 को। तो आप देख सकते हैं 1/9/2019 से उसके बाद 5% होगा और किस पे होगा, डिफरेंस के अमाउंट पे। क्या बोल रहा है, after deducting the amount of insurance premium paid by the resident assessee from the total sum received. अब देखिए इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर लेता हूँ एक बार। तो देखिए मैंने क्या बोला कि डिफरेंस का निकलेगा, तो यहाँ पे टोटल सम रिसीव्ड कितना है, ये पढ़ा है मैंने आपको 4,50,000 टोटल सम रिसीव्ड, ठीक है, ये मिलेगा 450। उसमें से माइनस क्या करेंगे, अब तक का कितना प्रीमियम पे कर लिया। देखिए पॉलिसी लिए 1 अप्रैल 17, तो 17 18 18 19, हम प्रीवियस ईयर 19 20 की बात कर रहे हैं तो 19 20, 3 साल तक प्रीमियम पे किया होगा, क्योंकि बोल रहा है कि जो पॉलिसी का अमाउंट है वो कब रिसीव होगा, 31 मार्च को, तो 31 मार्च 20 को मैच्योर होगी, ठीक है। तो आपको पता है कि 3 साल का प्रीमियम तो देना पड़ेगा, तो 125 का इंटू 3 करिए कीजिए तो कितना आएगा, ये आएगा 3,75,000, ठीक है। तो 450 में 375 लेस किया तो बाकी 75,000 जो डिफरेंस का अमाउंट है उसको बोलेंगे इनकम। क्या बोलेंगे, इनकम। तो एंटायर पेमेंट का नहीं बोल रहे, अगर वो 1/9/19 से पहले का होता तो सारा 4,50,000 का 1% निकलता, ठीक है, यानी 4500। लेकिन अब निकलेगा 75,000 का one percent, four, sorry five percent, one percent बोल रहा हूँ, चेंज हो गया ना, तो 75,000 का 5% इस तरीके से निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 75,000 का निकलेगा। देखिए बोल रहा है since annual premium is greater than 10% of sum assured in respect of policy taken after 31 March 2012, या बोल सकते हो कि ऑन और आफ्टर 1 अप्रैल 2012, ठीक है, 1 अप्रैल 2012 या उसके बाद जनरली पॉलिसी ली, ली जा रही है, क्योंकि यहाँ पे ये बोल रहा है आफ्टर 31 मार्च 2012, तो इसको आप ऐसे ही बोल सकते हो ऑन और आफ्टर 1 अप्रैल 2012 या उसके बाद जनरली पॉलिसी ली गई है। तो उस केस में बोल रहा है कि जो सम एश्योर्ड है उसका 10% वहाँ तक का पार्ट एग्जेम्प्ट रहता है, लेकिन अगर एनुअल प्रीमियम ज़्यादा है उससे तो उस केस में एग्जेम्पशन नहीं मिलती, तो मिस्टर ए को एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। Therefore tax is required to be deducted. तो आपको पता है कि जहाँ एग्जेम्पशन नहीं, देखिए लिंक है, अगर एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन नहीं है तो TDS कटेगा, अगर एग्जेम्पशन है तो TDS नहीं कटेगा, सीधी सी बात। तो ये बोला therefore tax is required to be deducted at five percent under section 194DA on the amount of income comprised therein, that is on rupees seventy five thousand, four lakh fifty जो कि मैच्योरिटी प्रोसीड का अमाउंट है, माइनस थ्री सेवेंटी फाइव जो कि पूरा का पूरा इंश्योरेंस प्रीमियम कितना पे किया है, तो तीन साल का है। और याद रखना देखिए जहाँ पे एग्जम्पशन होती है तो एग्जम्प्टेड इनकम पर कभी टैक्स लगता है या नहीं लगता, तो जहाँ पे एग्जम्पशन है वहाँ TDS नहीं कटेगा, और जहाँ एग्जम्पशन नहीं है वहाँ पे TDS कट रहा है, तो यहाँ एग्जम्पशन नहीं है इसलिए TDS कट रहा है। अब देखिए बी पॉइंट, मिस्टर बी एक रेसिडेंट है, is due to receive two lakh seventy five thousand on thirty first March twenty on L I C policy taken on thirty first March two thousand twelve. तो आपको पता है कि देखिए बिफोर, तो मैंने आपको यही पॉइंट बताया था यहाँ पे कि आपको जब भी याद रखना है तो वो क्या याद रखना है कि बिफोर, आप देख सकते हैं कि एक अप्रैल 2012 से पहले तक, एक अप्रैल 2003 के बाद, लेकिन एक अप्रैल 2012 से पहले तक उस केस में कितना एग्जाम्प्ट है, ट्वेंटी परसेंट तक का, ट्वेंटी परसेंट या उससे कम ऐसे बोल सकते हैं ना। तो मैक्सिमम जो है वो कितना है, सम एश्योर्ड का ट्वेंटी परसेंट तक एग्जाम्प्ट है। तो अब इस केस में आप देख सकते हैं कि जो प्रीमियम का अमाउंट है वो कितना है, एनुअल प्रीमियम है थर्टी फाइव थाउजेंड का, सम एश्योर्ड है टू लाख फिफ्टी और एनुअल प्रीमियम कितना है थर्टी फाइव। अगर आप two lakh two lakh fifty thousand का ट्वेंटी परसेंट निकाल के देखिए, क्योंकि आपको पता है कि जो पॉलिसी है वो कब ली गई है, इकतीस मार्च दो हज़ार बारह को, जो एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले है, तो उस केस में सम एश्योर्ड का ट्वेंटी परसेंट तो कितना निकला फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। और एनुअल प्रीमियम कितना है थर्टी फाइव, तो आपको पता है कि एनुअल प्रीमियम इसके अंदर आ रहा है तो एग्जम्पशन मिलेगी मिलेगी एग्जम्पशन मिलेगी तो उस केस में TDS नहीं कटेगा। देखिए बोल रहा है since annual premium is less than twenty percent of sum assured in respect of a policy taken before first April twelve, आ गया। Sum of rupees two lakh seventy five thousand due to mister B would be exempt under section ten subsection ten D in hands, इसलिए TDS नहीं कटेगा क्योंकि एग्जेम्प्ट इनकम पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होता, ठीक है। इसी तरीके से बोल रहा है कि अगर मैच्योरिटी पर आपको एक लाख मिल रहे हैं तो उस केस में आपको कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि एक लाख तक एग्जेम्प्ट है। तो जब सी केस है तो उसमें आपको ज़्यादा देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। देखिए क्या बोल रहा है, मिस्टर सी एक रेसिडेंट है, उसको कितने मिलेगा मैच्योरिटी पे, नाइन्टी फाइव थाउजेंड मिलेगा, जबकि सम अश्योर्ड कितना करा रखा है उसने नाइन्टी का, तो उसको जो पाँच हज़ार है वो बोनस ही मिले एक तरीके से। तो ये बोल रहा है कि due to receive ninety five thousand on first October two thousand nineteen toward maturity proceed of L I C policy taken on first October two thousand thirteen for which the sum assured is ninety thousand and annual premium was rupees fifteen thousand. देखिए आपको बताया कि पॉलिसी कब की है, एक दस दो हज़ार तेरह की। तो आपको बताया कि हमेशा याद रखना है कि इकतीस मार्च बारह तक ट्वेंटी परसेंट और उसके बाद क्या है टेन परसेंट, ठीक है, एग्जाम्प्ट। तो आप देख सकते हैं कि नाइन्टी थाउजेंड का जो टेन परसेंट है वो कितना होता है नाइन थाउजेंड, और जो एनुअल प्रीमियम है वो कितना फिफ्टीन थाउजेंड। एनुअल प्रीमियम कितना है फिफ्टीन थाउजेंड, तो एनुअल प्रीमियम ज़्यादा आ रहा है, हम बोलेंगे fifteen thousand is greater than ten percent of sum assured, आपको बताया। तो जैसे ही वो ग्रेटर होता है तो आपको पता है कि एग्जम्पशन नहीं मिलती, एग्जम्पशन नहीं मिलती तो TDS कटेगा। लेकिन एक केस हमने ये भी पढ़ लिया कि अगर वो मैच्योरिटी अमाउंट जो है वो एक लाख तक का है, लेस देन एक लाख, एक लाख से कम का है, तो उस केस में जनरली क्या है TDS नहीं कटता। तो आप देख सकते हैं जो मैच्योरिटी अमाउंट है वो 95,000 है, जो कि 1 लाख से कम का है, तो TDS तो वैसे भी नहीं कटेगा। वैसे मैंने क्या बोला कि इनकम एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट नहीं है, एग्जेम्प्ट नहीं है इसलिए TDS कटेगा। लेकिन यहाँ पर TDS क्यों नहीं अट्रैक्ट हुआ? क्योंकि मैच्योरिटी प्रोसीड क्या है, लेस देन 1 लाख है, इसलिए नहीं कटा। तो ये भी आपको याद रखना है साथ साथ कि मैच्योरिटी में जो अमाउंट है वो 1 लाख से ज़्यादा होना चाहिए, 1 लाख या उससे ज़्यादा होना चाहिए, तो तब जाके क्या होगा, TDS का पार्ट कटेगा। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। तो एक तो हमें सेक्शन 10 सब सेक्शन 10 डी या 80C generally उसके पार्ट को ध्यान रखना याद रखना, और साथ में हमें 194DA भी कवर करना है और उसके साथ उसके 1 लाख के अमाउंट को भी याद रखना है। ठीक, अब देखिए अगला सेक्शन है सेक्शन 194E, जो कि बात कर रहा है TDS on payment to non resident sportsman और स्पोर्ट्स एसोसिएशन। इसमें क्या बोल रहा है, who is responsible to deduct tax, any person who is responsible to pay the following income. ठीक, अब यहाँ पे पे ही क्या है, देखिए कोई भी पर्सन, एनी पर्सन की बात कर दी तो कोई भी पर्सन हो सकता है, लेकिन वो किसको पे कर रहा है, तो ये बोल रहा है स्पोर्ट्समैन को पे कर रहा है, जिसमें एथलीट भी इंक्लूड होगा, और an entertainer being non resident foreign citizen. ठीक है, तो ये फॉरेन सिटीजन की बात कर रहा है, नॉन रेसिडेंट। देखिए क्रिकेट विकेट होता है, आपको पता है आईपीएल होते हैं, वर्ल्ड कप होते हैं, या और भी स्पोर्ट्स इवेंट होते हैं, ये इसकी बात कर रहा है जिसमें आपको पता है कि एथलीट तो आते ही हैं। इसी तरीके से एंटरटेनर, बाहर के एंटरटेनर भी आते हैं, जैसे किसी ने बिग बॉस ज्वाइन कर लिया, कोई सिंगिंग यानी, अ, गाने का शो परफॉर्म करने आया यहाँ पर, तो आपको पता है कि जैसे ही वो इंडिया में पार्टिसिपेट कर रहे हैं किसी भी चीज़ में, आपको पता है जनरली हम क्या बात कर रहे हैं, किसी गेम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, या जैसे एंटरटेनर है तो आपको पता है कि वो गाने के लिए आया, डांस करने आया, किसी शो, शो में पार्टिसिपेट करने आया, तो उस केस में जो भी उसकी इनकम है उस पर TDS कटेगा 20%। और अगर उसकी इनकम 50 लाख से ज़्यादा, 1 करोड़ से ज़्यादा, जैसे मैंने असेसमेंट की बात बताई थी, असेसमेंट ऑफ इंडिविजुअल, तो उस केस में मैंने आपको बताया था कि सरचार्ज भी लग जाता है। तो इनकम अगर ज़्यादा है तो उस केस में सरचार्ज का पार्ट भी अप्लाई होगा। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो लगता ही है 4% आपको पता है। मान के चलिए कि इनकम इतनी ज़्यादा नहीं है, 50 लाख से कम है तो सरचार्ज का पार्ट अप्लाई नहीं होगा, तो उस केस में 20 का 4% कितना होता है, 0.8, तो 20.8। अब देखिए एक तरीके से किसकी तरह ये कैजुअल इनकम की तरह है। जैसे कैजुअल इनकम पे क्या होता है आपको पता है, लॉटरीज की इनकम पर 30% कटता है, ठीक है। वैसे ही जनरली जो नॉन रेसिडेंट पर्सन है उस पर काटा गया कि भाई आपकी ये कैजुअल इनकम है, क्यों? क्योंकि आप रेगुलर नहीं कमा रहे हो, क्योंकि आपको तो आपका बोर्ड देगा। देखिए जैसे ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम है वो यहाँ पे आती है, कोई person man of the match हो जाता है, जैसे मान के चलिए मैं बोल रहा हूँ अभी कौन, डेविड वार्नर, आपको पता ही है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, उसने मैन ऑफ द सीरीज जीती, उस पर जनरली उसको कितना मिला, 5 लाख मिला। 5 लाख का जो भी अमाउंट मिला उस पर उसको 20.80% क्या करना पड़ेगा, TDS देना पड़ेगा, यानी उसकी इनकम में से काटा जाएगा। अब वो कौन काटेगा, जो भी जनरली उसे अमाउंट दे रहा है, ठीक। तो जैसे हम बोल सकते हैं कि बीसीसीआई अगर अमाउंट दे रहा है तो बीसीसीआई क्या करेगा, TDS डिडक्ट करेगा और बाकी जो अमाउंट है नेट अमाउंट उसको दे देगा। वैसे देखिए एडवर्टाइजिंग, आपको पता है कि आईपीएल चलता है, वर्ल्ड कप चलते हैं, तो जैसे ही वो आते हैं तो वो टेम्प्रेरी पीरियड के लिए क्या करते हैं, ऐड करने लग जाते हैं इंडियन क्रिकेटर के साथ। तो कोई भी कंपनी क्या करती है, उन्हें हायर कर लेती है, जैसे कुरकुरे हो गई, आप देख सकते हैं किंगफिशर हो गई, उसकी बहुत सारी ऐड आती है। तो जनरली आपको पता है कि उन्हें तब भी क्या मिलता है, एक तरीके से अमाउंट मिलता है, वो भी कैजुअल है, वो भी रेगुलर नहीं है। आपको पता है कोई वो इतने ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट से बंधे हुए नहीं होते हैं, तो ये भी एक तरीके से कैजुअल पार्ट के तरीके से हो गया और ट्वेंटी परसेंट कट जाएगा। फिर देखिए बोल रहा है contribution of article relating to any game और स्पोर्ट्स इन न्यूज़पेपर, मैगजीन और जर्नल। इसी तरीके से मैंने क्या बताया कि देखिए जो नॉन रेसिडेंट यहाँ पे आया तो किसी अखबार वाले ने बुलाया, जैसे दैनिक भास्कर ने बुलाया, कोई मैगजीन ने बुलाया, किसी जर्नल में उनका कुछ भी आर्टिकल पब्लिश हुआ तो उसके बदले में उन्होंने चार लाख, पाँच लाख, छः लाख जो भी उस न्यूज़पेपर, मैगजीन या जर्नल कंपनी से ले लिए, तो वो कंपनी क्या करेगी, TDS काटेगी। ठीक, वैसे बोल दिया sports association being non resident, तो देखिए जैसे मैंने बोला ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड, उसको बीसीसीआई ने क्या बोला कि यहाँ पर आप आओ, अपना स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज करो इंडिया में, हम आपको इतने रुपए देंगे, हम आपको फिफ्टी करोड़ देंगे, फोर्टी करोड़ देंगे, ये पार्ट आ गया। जैसे फुटबॉल इवेंट है तो फीफा को क्या बोला यहाँ पे इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन, इंडिया की गवर्नमेंट ने कि यहाँ पर आओ, हम आपको दो सौ करोड़ देंगे, सौ करोड़ देंगे, वन फिफ्टी करोड़ देंगे। तो एक तरीके से क्या है कि वो स्पोर्ट्स एसोसिएशन जो नॉन रेसिडेंट है उसको बुला रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे गेम करवा रहे हैं, any game other than card game और स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइज इन इंडिया। तो देखिए कार्ड गेम, गैम्बलिंग इसको मत लेना, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि crossword puzzle, lottery, card game, gambling, betting सारे किस में आते हैं आपके वन नाइन्टी फोर बी में, वन नाइन्टी फोर बी, और कैजुअल इनकम के फॉर्म में भी टैक्सेबल होते हैं। TDS के पॉइंट ऑफ व्यू से वो वन नाइन्टी फोर बी में आते हैं। ठीक है, कह रहा है when tax shall be deducted at the time of payment और crediting the party which is earlier. देखिए इनको वैसे देखने की जरूरत नहीं है जो मैंने पॉइंट बताया, क्योंकि मैंने बताया था कि अलग से मैंने नीचे कवर कर रखे हैं कि किन किन सेक्शन पे पेमेंट के टाइम पर टैक्स लगता है और किन किन सेक्शन पे पेमेंट या crediting to account of payee या crediting of the account of payee, यानी पेई का अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं या पेमेंट कर रहे हैं, दोनों में से जो पहले हो उस पर टैक्स डिडक्ट किया जाता है। ठीक, या पेमेंट पे टैक्स डिडक्ट किया जाता है, तो वो तो जनरली उसके लिए मैंने अलग से पॉइंट कवर कर रखा है कि किन किन सेक्शन पे कटेगा, तो इसको ज़्यादातर आपको देखने की जरूरत नहीं होगी, वो बाद में देख सकते हैं आप। अब देखिए ये पार्ट भी हो गया। अब है वन नाइन्टी फोर डबल ई का, जिसमें बोल रहा है payment in respect of deposits under national saving scheme. देखिए वै, वैसे ये ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंस का नहीं है, क्योंकि क्या है जनरली ये पहले इशू होते थे, तो जिन्होंने जिन जिन्होंने इस तरीके से इन्वेस्टमेंट खरीद रखे हैं, नेशनल सेविंग स्कीम के सर्टिफिकेट ले रखे हैं, national saving certificate fourth issue, sixth issue generally, तो आपको पता है कि मैच्योरिटी पर उन्हें अमाउंट मिलेगा। मैच्योरिटी पर जो भी अमाउंट मिलेगा, अमाउंट क्या मिलेगा, प्रिंसिपल अमाउंट जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया है और साथ में उसका जो इंटरेस्ट जमा हुआ। मान के चलिए कि किसी ने नाइनटीन नाइन्टी नाइन में इन्वेस्ट कर रखा है, ऐसे एग्जाम्पल के फॉर्म में बता रहा हूँ, और टू थाउजेंड ट्वेंटी में उसकी मैच्योरिटी हो रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो बीस इक्कीस साल का जो भी क्या है उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में इन्वेस्ट कर रखा है, और साथ में जो इंटरेस्ट का पार्ट है यानी प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट का पार्ट है, जो भी उसको पेमेंट किया जाएगा उसमें TDS काटा जाएगा। कौन काटेगा, डिडक्टर। डिडक्टर कौन होगा, पोस्ट ऑफिस।
ठीक है। और पेई कौन होगा? कोई भी पर्सन हमारे जैसा जिसने क्या कर रखा है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट खरीद रखे हैं। तो यहाँ पे देखिए रेट क्या है, रेसिडेंट के केस में टेन परसेंट, इसका मतलब क्या है, अगर पेई रेसिडेंट है और नॉन रेसिडेंट के केस में उसकी इनकम पर, उसकी इनकम मतलब क्या हो गया, उसका जो भी इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट के साथ जो भी इंटरेस्ट मिला, टोटल जो भी मैच्योरिटी अमाउंट मिला उस पर टेन परसेंट TDS कट जाएगा। अगर नॉन रेसिडेंट है तो सरचार्ज भी आ जाएगा और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी आ जाएगा। एग्जाम्पशन क्या है, अगर aggregate payment less than twenty five hundred है on aggregate basis to a person in a financial year. पिछले साल twenty twenty one, nineteen twenty की बात कर रहा है, प्रीवियस ईयर नाइनटीन ट्वेंटी, क्योंकि मेरे लिए तो असेसमेंट ईयर क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी वन है जो मैं आपको बता रहा हूँ। वैसे देखिए क्या कर सकते हो आप, चेंज भी कर सकते हो क्योंकि अमेंडमेंट आते हैं, थोड़े से चेंज होते हैं। तो आप जब भी क्या करोगे इस पर्टिकुलर थ्योरी के पार्ट को या जो मैं जितने भी प्रोविजंस कवर करा रहा हूँ कवर करोगे, अगर आप अगली पार्ट के लिए भी कवर करते हो इसको, अगले पार्ट के लिए भी देखते हो, तो जनरली आप असेसमेंट ईयर ट्वेंटी वन ट्वेंटी two बोलोगे और प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन बोलोगे। जब तक कि चेंज नहीं आते, अमेंडमेंट आते हैं तो वो तो मैं जनरली कवर कराऊंगा ही कराऊंगा, याद रखना। अमेंडमेंट आए हुए हैं तो जहाँ जहाँ आए होंगे वो मैं कवर जरूर करवाऊंगा, अभी नहीं, उसके लिए अलग अलग वीडियो बाद में बना ली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए प्रीवियस ईयर नाइनटीन ट्वेंटी में बोल रहा है कि जो एग्रीगेट पेमेंट है अगर वो पच्चीस सौ से कम है तो TDS नहीं कटेगा, लेकिन उससे ज़्यादा है तो TDS कटेगा। डिडक्टर कौन है? पोस्ट ऑफिस। पेई कौन है? Any person. पेमेंट क्या है? Payment out of national saving scheme nineteen eighty seven, जिसमें प्रिंसिपल अमाउंट जो कि शुरू में इन्वेस्ट किया है और साथ में जो इंटरेस्ट अक्रू होता जाता था और मैच्योरिटी पर मिलता था, किसके साथ? प्रिंसिपल अमाउंट के साथ, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, एग्जम्पशन और relaxation from the provision where the payment is made to heirs of the deceased assessee. इसका मतलब क्या हुआ, जिस असेसी की डेथ हो गई उसके लीगल उत्तराधिकारी, रिप्रेजेंटेटिव, जैसे हमने बोल दिया फादर ने क्या कर रखी है, एनएससी करा रखी है, उसकी डेथ हो गई तो उसके सन को मिल रहा है ऐसे। तो where the payment is made to heirs of deceased assessee exemption है, वहाँ पे TDS नहीं काटा जाएगा। When a declaration in form fifteen G is furnished by the assessee to the payer. देखिए मैंने आपको बताया था ये सेक्शन किसकी बात करता है, वन नाइन्टी सेवन ए समथिंग इसकी बात करता है, जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है। हाँ जनरली वही है वन नाइन्टी सेवन ए। तो देखिए आपको बताया था फिफ्टीन जी फॉर्म होता है, फिफ्टीन एच होता है। फिफ्टीन एच में जनरली ध्यान आ रहा है कि जो रेसिडेंट पर्सन है वो सीनियर सिटीजन है, यानी उसकी एज सिक्सटी ईयर्स या उससे ज़्यादा है, तो फिफ्टीन एच फॉर्म आता है। तो जनरली वो क्या करता है, असेसिंग ऑफिसर को रिक्वेस्ट करता है फॉर्म में कि मेरी जो इनकम है वो वैसे ही कम आती है, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट जो टू फिफ्टी है ना उससे कम है, तो जो इतना TDS बन रहा है वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जो ये TDS काटा जा रहा है टेन परसेंट ये, तो आप देखिए मेरे को जो अमाउंट मिला वो इतना भी नहीं मिला, और जनरली आप क्या करो उस पर टेन परसेंट TDS काट रहे हो तो वो बहुत ज़्यादा हो गया, इससे अच्छा मेरा TDS काटिए मत। तो वो फॉर्म में क्या करेगा, रिक्वेस्ट करेगा कि मेरी जो इनकम है वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से कम है, ठीक है, या बोलेगा कि जो मेरी एस्टिमेटेड टोटल इनकम बनेगी वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट के अंदर ही आएगी, तो इसलिए मेरा क्या कीजिए कि TDS आप मत काटिए। तो एक तो वन नाइन्टी सेवन है जिसमें रिक्वेस्ट करेंगे कि असेसिंग ऑफिसर को मत काटिए या लोअर रेट पे काटिए, कि जैसे दस परसेंट है तो पाँच परसेंट पे काटिए, या दस परसेंट है तो जीरो परसेंट, कुछ भी मत काटिए। और एक होता है वन नाइन्टी सेवन ए जिसमें अपनी इनकम की दुहाई दी जाती है कि हमारी इनकम कम है, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट तक है या उससे कम है, इसलिए आप TDS मत काटिए, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, TDS नहीं कटेगा। और देखिए एक और चीज़ याद रख लेना, कि जनरली मैंने इसमें बताया था आपको ये इनकम वाले पार्ट में, यानी ये जो कौन सा था अपना insurance, life insurance policy related part में था, इसमें ही बताया था एक चीज़। देखिए इसमें मैंने ये नहीं बताया कि जब रेसिडेंट पर्सन को क्या मिल रहा है, मैच्योरिटी पर एलआईपी मिल रहा है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का जो भी मैच्योरिटी अमाउंट मिल रहा है, तो अगर उस पर्सन की डेथ हो जाती है तो आपको बताया कि तब भी जो पार्ट है वो एग्जाम्प्ट होगा, एग्जाम्प्ट होगा तो TDS नहीं कटेगा। तो ये आपने कवर किया था इस वाले पार्ट में। देखिए ये रहा, any other policy sum received on death of person exempt, any other policy not received on death of person, तो not received taxable होगी, लेकिन वो पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग आप याद रखना कि बीस परसेंट तक एग्जाम्प्ट है तो टैक्सेबल नहीं होगी, क्योंकि आपको बताया कि सेक्शन टेन सब सेक्शन टेन डी के अकॉर्डिंग एग्जाम्प्ट है। यहाँ पे देखिए फुली एग्जाम्प्ट एक अप्रैल तीन से पहले तो पूरी एग्जाम्प्ट है, डेथ हो गई तो पूरी एग्जाम्प्ट है, लेकिन एक अप्रैल दो हज़ार तीन या उसके बाद है, लेकिन एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले यानी इकतीस मार्च दो हज़ार बारह तक है तो सम अश्योर्ड का ट्वेंटी परसेंट तक एग्जाम्प्ट है। एक अप्रैल दो हज़ार बारह है उसके बाद है तो सम अश्योर्ड का टेन परसेंट है। बारह तेरह के दौरान तो दस परसेंट ही रहेगा, लेकिन एक अप्रैल दो हज़ार तेरह से जो डिसेबल्ड पर्सन है उसके लिए पंद्रह परसेंट है, बाकी सारे जो नॉर्मल पर्सन है उसके लिए तो टेन परसेंट ही है। इस तरीके से आपको याद रखना, ठीक है। तो ये जरूर याद रखना कि जिसकी डेथ हो जाती है उसको जैसे एल आई सी का मैच्योरिटी का पैसा मिलता है, या जनरली अभी आपने नेशनल सेविंग स्कीम देखा तो आपको पता है कि उसके लीगल हेयर को क्या मिल रहा है, पैसा मिल रहा है, अमाउंट मिल रहा है, तो उस पर TDS नहीं कटेगा, क्योंकि जो एग्जाम्प्टेड पार्ट होता है उस पर TDS का पार्ट अप्लाई होता ही नहीं है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे बोल रहा है TDS on repurchase of units of mutual fund और यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया। आपको बताया कि आपके पास म्यूचुअल फंड है या यूटीआई के यूनिट्स हैं, यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के, जो कि सेक्शन एटी सीसीबी के अकॉर्डिंग है, तो आप पे ही हो, क्योंकि आपको पता है कि आप जब इन्हें मैच्योरिटी पर क्या करोगे, मैच्योरिटी या जनरली क्या करोगे, बेचोगे तो आपको अमाउंट मिलेगा। तो ये बोल रहा है कि जो पे ही है, जिसको जो ये रीपर्चेज कोई भी कर रहा है उस पर जो अमाउंट मिल रहा है तो उस अमाउंट पर TDS कटेगा ट्वेंटी परसेंट। देखिए डिडक्टर कौन है, म्यूचुअल फंड या यूटीआई, क्योंकि आपको मैंने क्या बताया कि म्यूचुअल फंड, जैसे मैंने आपको बताया था एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, उसके ट्रस्टी होते हैं, तो अलग से वो एक पर्सन होते हैं, वो काटते हैं, ठीक है ना कि कंपनी काटती है। ये मैंने बताया था आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में, जिसमें मैंने बताया था प्री मैच्योर विड्रॉल, वो भी टैक्सेबल होता है, तो वो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के ट्रस्टी क्या करेंगे, TDS काटेंगे। वैसे यहाँ पे डिडक्टर कौन है, म्यूचुअल फंड या यूटीआई, वो क्या करेंगे, आपको पेमेंट कर रहे हैं, क्योंकि आपने ये यूनिट होल्ड की हुई है, जैसे ही रीपर्चेज हुआ तो आपने दे दिए अपने म्यूचुअल फंड या यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के यूटीआई दे दिए। रीपर्चेज का मतलब क्या हुआ, म्यूचुअल फंड या यूटीआई ने वापस से खरीद लिए, आप बोल सकते हैं कि आपने बेच दिए, ठीक है, यानी पेई ने क्या कर दिया, बेच दिए। तो उस केस में डिडक्टर क्या करेगा, उनको अमाउंट पे करेगा, तो उस पर TDS काट के पे करेगा ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो ये बोल रहा है payment on account of repurchase of units referred in section eighty C C B, जो कि कौन कौन से होते हैं, एक तो म्यूचुअल फंड के यूनिट हो गए और एक यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया के यूनिट्स हो गए। सीधा पार्ट। अब देखिए आपको बताया कि जब आपने 194D कवर किया तो मैंने क्या बताया था, 194D इंश्योरेंस कमीशन की बात करता है। इंश्योरेंस कमीशन मतलब क्या हो गया, एक एजेंट की बात करता है जो कि रेसिडेंट पर्सन है और कंपनी नहीं है तो उस केस में क्या होगा, उसकी जो भी इनकम होगी कमीशन की उस पर पाँच परसेंट TDS कटेगा। अगर एक डोमेस्टिक कंपनी है तो उसकी इनकम पर दस परसेंट कटेगा। ये आपने कवर किया। वैसे देखिए ये कमीशन किसकी बात कर रहा है, TDS on commission on sale of lottery ticket. वहाँ पे आपको पता है कि कमीशन पंद्रह हज़ार तक का है तो एग्जाम्प्ट, यहाँ पे भी सेम है। देखिए डिडक्टर कौन बोल रहा है, any person paying commission on sale of lottery ticket. कोई भी पर्सन जो कि क्या कर रहा है, जो दूसरा पर्सन लॉटरी टिकट बेच रहा है जिसको कमीशन मिल रहा है, ठीक है, तो वो कमीशन किससे मिल रहा है, किसी पर्सन से तो मिल रहा होगा, किसी एजेंसी से मिल रहा होगा, गवर्नमेंट से मिल रहा होगा। मान के चलिए कि गवर्नमेंट क्या करती है, जो एजेंट्स होते हैं जो लॉटरी टिकट बेचने का काम करते हैं उनको कमीशन देती है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट डिडक्टर हो गई, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, TDS काटेगी एजेंट को जो भी क्या हो रहा है कमीशन हो रहा है, क्योंकि एजेंट क्या कर रहे हैं, इनके भी पे लॉटरी बेचने का काम कर रहे हैं, लॉटरी टिकट बेचने का काम कर रहे हैं और उन पर उनको कमीशन मिल रहा है, तो एजेंट को कमीशन मिला, गवर्नमेंट क्या करेगी, जो गवर्नमेंट है वो TDS काटेगी, कितना, पाँच परसेंट। पे ही कौन हो गया, कोई भी पर्सन जो कि एजेंट के फॉर्म में जो लॉटरी टिकट बेचने का काम कर रहा है। एग्जाम्पशन क्या हो गया, कमीशन अगर इक्वल टू और लेस देन फिफ्टीन थाउजेंड है, पंद्रह हज़ार तक का कमीशन एग्जाम्प्ट है। फिर देखिए आ गया वन नाइन्टी फोर आई, जिसमें बोल रहा है TDS on commission etcetera other than insurance commission. तो ये किसकी बात करता है, ये जन आई नहीं सॉरी एच, मैंने गलती से आई बोल दिया, वन नाइन्टी फोर एच है। तो यहाँ पे देखिए जनरल कमीशन या ब्रोकरेज की बात करता है, क्योंकि पिछली वीडियो में मैं बता चुका हूँ दोनों तीनों पर तीनों पर्टिकुलर पार्टीज पार्टीज बोल रहा हूँ, तीनों पर्टिकुलर सेक्शन 194D, 194G और 194H को मैंने बता दिया था कि तीनों पे नॉर्मली पाँच परसेंट याद रखिए, क्योंकि टेन परसेंट तो क्या है इंश्योरेंस कमीशन में डोमेस्टिक कंपनी के केस में है, वैसे तो नॉर्मल पाँच परसेंट है, वैसे ये पंद्रह हज़ार रुपये का पार्ट भी याद रखिए, ठीक है। अब देखिए इसमें सारे कमीशन आ जाते हैं, सारे कमीशन मतलब क्या हो गया, देखिए एक रेलवे एजेंट है, एक एयरलाइन कंपनी का एजेंट है, जनरली क्या कर रहा है वो टिकट बेच रहा है तो उस पर उसको कमीशन मिल रहा है। एक कंसाइनर कंसाइनी का रिलेशनशिप आ गया, ठीक है, गुड्स खरीदने बेचने से रिलेटेड कंसाइनर कंसाइनी, कंसाइनर मतलब क्या हो गया प्रिंसिपल, कंसाइनी क्या हो गया एजेंट। तो प्रिंसिपल पर्सन क्या कर रहा है, अपने एजेंट को गुड्स दे रहा है और बोल रहा है कि बेचने का काम कर, उस पर कमीशन दूंगा। तो जनरली ये सारा पार्ट इसमें आ जाएगा, क्योंकि देखिए क्या बोल रहा है, TDS on commission etcetera other than insurance commission आ गया। डिडक्टर कौन है, all person other than individual और एचयूएफ। लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ कब आएगा, अगर वो टैक्स ऑडिट के दायरे में आता है, ये बार बार बता दिया। तो सारे पर्सन आएंगे किसको छोड़ के, इंडिविजुअल एचयूएफ को छोड़ के। लेकिन इंडिविजुअल एचयूएफ भी आ सकता है कब, कंडीशन कब है, जब वो टैक्स ऑडिट करवाता है तब। रेट कितना काटेगा वो, पाँच परसेंट TDS काटेगा, ठीक है। किसकी इनकम पर, सामने वाले को इनकम हो रही है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर कंसाइनर कंसाइनी को क्या कर रहा है, उसके गुड्स बेचने पे कमीशन दे रहा है, तो वो TDS काटेगा अगर कमीशन पंद्रह हज़ार से ज़्यादा का हो जाता है। पंद्रह हज़ार तक का है तो एग्जम्पशन है। देखिए क्या बोल रहा है, एग्रीगेट कमीशन लेस देन और equal to rupees fifteen thousand to a person during financial year.
सिंपल सा पार्ट, बेसिक पार्ट है। अब देखिए बोल रहा है कि नो TDS, TDS नहीं कटेगा। एक तो आपको पता है कि इस पे नहीं कटेगा, दूसरा बोल रहा है कि इंश्योरेंस कमीशन पे नहीं कटेगा। क्यों? क्योंकि उसका अलग से सेक्शन है 194D, ये भी आपको पता है। कमीशन टू स्टॉक ब्रोकर, तो देखिए स्टॉक ब्रोकर की बात करता है, कहने का मतलब अगर सिक्योरिटीज़ की बात कर रहे हैं तो सिक्योरिटीज़ खरीदने बेचने का काम है और जो ब्रोकर है उसको कमीशन मिल रहा है। जैसे देखिए मैं इन्वेस्ट करता हूँ सिक्योरिटीज़ में, मैं परचेज करता हूँ तब भी मुझे ब्रोकरेज देनी पड़ती है, अगर मैं सेल करता हूँ तब भी मुझे ब्रोकरेज देनी पड़ती है। तो मुझे किसको देनी पड़ेगी? उस स्टॉक ब्रोकर को कमीशन देनी पड़ेगी। आपको पता है कि आजकल तो ऑनलाइन बहुत सारे अकाउंट खुल जाते हैं, जैसे अप स्टॉक्स में खोल सकते हो, जीरोधा नाम से है उसमें खोल सकते हो, ग्रो ऐप है जनरली उसमें, या कोई भी आप देख सकते हो रेलीगेयर, अलंकित फाइनेंस हमारे यहाँ पे है। तो हम क्या कर सकते हैं, जनरली उस स्टॉक ब्रोकर की बात कर रहे हैं, वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इन्वेस्ट करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, जनरली जो कमीशन का पार्ट है वो देना पड़ेगा, कमीशन टू स्टॉक ब्रोकर। तो उस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होता। कभी आपने देखा है कि जो जो इन्वेस्टर है वो जनरली क्या कर रहा है, कमीशन पर TDS काट रहा है, कमीशन बोल रहा हूँ सॉरी, सिक्योरिटी परचेज या सेल करने पर जो भी कमीशन दे रहा है तो उस पर TDS काट रहा है। सिक्योरिटी परचेज या सेल करने पर जो भी कमीशन दे रहा है, जो भी ब्रोकरेज दे रहा है, दलाली दे रहा है, उस पर TDS काटता है क्या? वो नहीं काटता, सीधी सी बात है। तो मैंने आज तक काटा है क्या? नहीं काटा। तो कमीशन टू स्टॉक ब्रोकर नहीं कटेगा। कमीशन बाय बीएसएनएल और MTNL to their public call office franchise. देखिए आपको पता है कि भारत संचार निगम लिमिटेड और ये महानगर समथिंग यही है टेलीकॉम निगम लिमिटेड। तो ये बोल रहा है कि ये अपने पब्लिक कॉल ऑफिस फ्रेंचाइजी उनको जनरली जो कमीशन पे करता है तो उस पर भी TDS नहीं कटेगा। This section is not applicable to professional services. क्यों नहीं एप्लीकेबल है प्रोफेशनल सर्विस पे? क्योंकि इसके लिए अलग से सेक्शन 194J है, तो उसमें कवर करेंगे फ़ी फॉर प्रोफेशनल और टेक्निकल सर्विसेज। तो ये सेक्शन कभी भी इस पर एप्लीकेबल नहीं होगा। तो जब भी प्रोफेशनल सर्विस से रिलेटेड कमीशन की बात करेंगे तो वो जनरली 194J में कवर हो जाएगा। इस तरीके से आपको याद रखना है। और देखिए मुझे दो तीन पॉइंट और याद आ रहे हैं, तो मैं एक और पॉइंट बता देता हूँ। जैसे देखिए क्या होता है, स्टॉकिस्ट होते हैं या डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं जो जनरली मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से क्या करते हैं, गुड्स खरीद लेते हैं और उनके बिहाफ पे क्या करते हैं, गुड्स बेचने का काम करते हैं। या हम ऐसे बोल सकते हैं देखिए कि होलसेलर होते हैं, मैन्युफैक्चर से गुड्स खरीदा और बेचने का काम किया, तो उनको जनरली जो इंसेंटिव मिल रहा है उस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होता। तो ये तो वैसे भी मैंने बता दिया कि परचेज सेल के केस में इंसेंटिव का पार्ट अप्लाई नहीं होता, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। उस तरीके से याद रख लेना, एक केस हुआ था जिसमें जनरली या एक प्रोविजन आया था या पर्टिकुलर केस के थ्रू ही प्रोविजन आया होगा कि आप सिम बेचने का काम करते हो, या आप बोल सकते हैं कि किसी कंपनी का आप डिस्ट्रीब्यूटर हो जिसकी आप सिम बेचने का काम करते हो। तो जैसे हम बोल सकते हैं एयरटेल, जियो, ऐसे बोल सकते हैं। तो आप क्या हो, एक मिनट, ये चल नहीं पा रहा। हाँ, अब मैं बोल सकता हूँ कि एयरटेल है, एयरटेल कंपनी के आप सिम के डिस्ट्रीब्यूटर और सिम बेचने का काम करते हो। एयरटेल कंपनी आपको क्या देती है, कमीशन देती है। क्या देती है, कमीशन देती है। तो जनरली जो केस हुआ था उसके अकॉर्डिंग बोला गया कि इस पर भी TDS कटेगा, इस पर भी TDS कटेगा और उस पर 194H के प्रोविजन लगेंगे। इस तरीके से आपको याद रख लेना। तो एक पॉइंट ये भी हो गया। तो जो जो पॉइंट मेरे को पता है जनरली वो मैं आपको बताते जा रहा हूँ। अब देखिए बात कर रहा है TDS on rent section 194I amended. देखिए एक पर्सन है, उसको रेंट की इनकम हो रही है हाउस प्रॉपर्टी की। अब उसको कोई भी इनकम हो रही हो, लेकिन जो एक्सपेंस कर रहा है वो तो TDS काटेगा ही काटेगा। किसके अकॉर्डिंग, 194I के अकॉर्डिंग। एक पर्सन है, उसकी मशीनरी की इनकम हो रही है रेंट की, क्योंकि उसने अपनी मशीनरी रेंट पे दी गई दी हुई है। अब अगर उसका काम ही है तो वो PGBP की इनकम है, काम नहीं है तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में जा रहा है उसका, लेकिन हमें उससे मतलब ही नहीं है। अगर हम रेंट दे रहे हैं उस सामने वाले पर्सन को तो हम तो TDS काटेंगे काटेंगे। तो जनरली यही प्रोविजन बात कर रहा है कि डिडक्टर में क्या होगा, सारे पर्सन, किसको छोड़ के, इंडिविजुअल या HUF को छोड़ के, ठीक है, अदर देन इंडिविजुअल या HUF, ये हो गया। लेकिन इंडिविजुअल HUF कब आएगा, अगर वो टैक्स ऑडिट करवाता है। देखिए तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर मैं एक पर्सन, मैंने किसी से रेंट पे कोई भी बिल्डिंग ली, रेंट पे कोई भी मशीनरी ली, तो उस पर जनरली क्या होगा, TDS का पार्ट लग जाएगा। जैसे मशीनरी ली, प्लांट लिया, इक्विपमेंट लिया, तो उस पर जनरली तो दो परसेंट लग जाता है। लैंड ली, बिल्डिंग ली, या लैंड जो बिल्डिंग के साथ जुड़ी हुई है तो उस पर जनरली टेन परसेंट लग जाता है, ठीक है। तो मैं टेन परसेंट या टू परसेंट क्या करूँगा, काटूंगा TDS। लेकिन कब काटूंगा, अगर मैं टैक्स ऑडिट में आता हूँ, क्योंकि मैं तो इंडिविजुअल पर्सन हूँ, जिससे मैंने रेंट पे लिया, जिससे मैंने रेंट पे लिया वो कोई भी हो सकता है, पर वो रेसिडेंट पर्सन होना चाहिए। तो देखिए पेई में क्या बोल दिया, रेसिडेंट पर्सन ओनली की बात कर रहा है। पेमेंट में क्या बोल रहा है, rent of land building including factory building, plant and machinery, furniture and fittings, equipment, सबकी बात कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए मशीनरी और प्लांट और इक्विपमेंट, ये आ गया प्लांट एंड मशीनरी और इक्विपमेंट, इसकी अगर बात करें तो टू परसेंट। फिर देखिए लैंड और building, land appertaining to building, जिसमें फैक्ट्री बिल्डिंग भी आ जाती है याद रखना, और फर्नीचर और फिटिंग, यानी फर्नीचर एंड फिटिंग, फर्नीचर और फिटिंग कुछ भी बोलिए तो ten percent, excluding GST and municipal tax क्यों बोल रहा है, क्योंकि आप सोचिए कि जैसे कि एग्जांपल के फॉर्म में बोलूँ कि एक मिस्टर ए है जो कि टैक्स ऑडिट में आता है, ऐसे बोल सकते हो आप, किसमें आता है, टैक्स ऑडिट में आता है। क्योंकि आपको मैं TDS का प्रोविजन बता रहा हूँ तो मैं जनरली इसको टैक्स ऑडिट में ही कवर करूँगा क्योंकि डिडक्टर है। तो मिस्टर ए है, उसकी बिल्डिंग है, उसने क्या करी, रेंट पे दी, किसको दी, मान के चलिए एक्स वाई जेड लिमिटेड को। अब देखो रेंट की इनकम कितनी है, पूरे साल की बता रहा हूँ क्योंकि दो लाख चालीस हज़ार तक का एग्जाम्प्ट होता है याद रखना। एग्रीगेट ऑफ रेंट पेड और credited less than and equal to two forty during a financial year to a person क्या होता है, एग्जाम्प्ट होता है याद रखना। तो टोटल मिला के जो रेंट हुआ अगर वो दो लाख चालीस हज़ार तक का है तो एग्जाम्प्ट है, उससे ऊपर का है तो उस पर TDS कटेगा। तो आप देख सकते हैं कि साल के दौरान, क्योंकि किसकी बात कर रहा है, ड्यूरिंग ए फाइनेंशियल ईयर, तो आप देख सकते हैं कि अगर मेरी रेंट की इनकम हुई है और जो रेंट बना वो फोर लाख का रेंट बना, ठीक है। और ये बिल्डिंग के रेंट की बात करूँ तो बिल्डिंग के रेंट पे कितना होगा, टेन परसेंट TDS कट जाएगा, फोर लाख का टेन परसेंट। अब देखिए मान के चलिए कि जीएसटी लगती है eighteen percent, nine nine percent इस तरीके से, तो फोर लाख का नाइन परसेंट कितना हो गया, थर्टी सिक्स और thirty six, C G S T S G S T ऐसे बात कर रहा हूँ। तो जनरली देखिए ये बोल रहा है कि four lakh seventy two thousand को नहीं लेना टेन परसेंट के लिए, सिर्फ फोर लाख को ही लेना है, क्योंकि जनरली जो भी क्या करेगा, जब जैसे आपको पता है कि इसकी इनकम रेंट की हुई, इनवॉइस बना, टोटल मिला के four lakh seventy two thousand सामने वाले से अगर लेता है एक्स वाई जेड लिमिटेड से, ऐसे मैं बोल के चलता हूँ। देखिए वैसे तो क्या है टैक्स ऑडिट होती है, इंडिविजुअल बिजनेस है, ऐसे मान के चलते हैं, तो जो रेंट की उसकी इनकम हो रही है उसमें टैक्स का पार्ट भी वो कलेक्ट कर रहा है जीएसटी का, तो ये जीएसटी तो गवर्नमेंट का हिस्सा है, मिस्टर ए को तो इससे मतलब ही नहीं होगा। तो सीधी सी बात है जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है जो खर्चा कर रहा है उसमें से सेवेंटी टू थाउजेंड तो वो गवर्नमेंट को चुका रहा है, तो फोर सेवेंटी टू थाउजेंड में टेन परसेंट डबल टैक्स हो जाएगा। तो सीधी सी बात है फोर लाख पर ही TDS कटेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, एक्सक्लूडिंग जीएसटी, जीएसटी पर TDS नहीं कटेगा, फोर लाख पर TDS कटेगा। एक तो ये पार्ट ठीक है। फिर एक और चीज़, जैसे ये बोल रहा है कि अगर आपको ये टू लाख फोर्टी की एग्जाम्पशन बोल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मशीनरी प्लांट इक्विपमेंट की अलग मिलेगी और लैंड एंड बिल्डिंग की अलग मिलेगी। ऐसे नहीं बोल सकते कि जो रेंट है, मान के चलिए कि जो रेंट लिया मिस्टर ए ने वो बिल्डिंग का भी लिया और मशीनरी प्लांट इक्विपमेंट का भी लिया, टोटल मिला के फोर लाख का था, जिसमें से ऐसे नहीं बोल सकता वो या मैं फोर लाख की जगह इसको थ्री लाख का अमाउंट कर लेता हूँ। अब ये जीएसटी भूल जाइए, मान के चलिए कि तीन लाख का था, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि एक तो जो रेंट है वो वन लाख फोर्टी थाउजेंड का है जो कि बिल्डिंग का है, और एक बोल रहा है मशीनरी का है जो कि one lakh sixty thousand, three lakh में से। तो ऐसे नहीं बोल सकता जो पर्सन जिसकी इनकम पर TDS कट रहा है एक तरीके से, जैसे हम क्या बोल सकते हैं कि किसको इनकम मिली। देखिए मैंने थोड़ा एग्जांपल गलत कर दिया था पिछला, जैसे मिस्टर ए ना टैक्स ऑडिट के दायरे में आता है तो जनरली क्या कर रहा है कि ये रेंट पे कर रहा है बिल्डिंग पे, तो किसको पे कर रहा है, एक्स वाई जेड लिमिटेड को, इसकी इनकम हो रही है, ऐसे मान लेना। तो थोड़ा सा क्या उल्टा बोल दिया था मैंने, तो याद रखना कि ये डिडक्टर है जो कि खर्चे कर रहा है, ठीक है, और ये पेई है जिसकी इनकम पर TDS कट रहा है। तो जब ये पर्टिकुलर पर्सन पेई इनकम जो बिल बना के देगा तो फोर लाख उसका thirty six, thirty six, four lakh seventy two देगा, लेकिन फोर लाख पे कटेगा। फिर देखिए उसके बाद मैंने एग्जांपल बोला कि मान के चलिए कि अगर रेंट की इनकम थी थ्री लाख की, किसकी, एक्स वाई जेड लिमिटेड की, अब उसमें से वो बिल्डिंग जो उसने दी वो वन लाख फोर्टी की दी और मशीनरी जो दी वो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की दी। तो ये नहीं कि जो डिडक्टर है या बोल सकते हैं जो इनकम कमा रहा है एक्स वाई जेड लिमिटेड, वो ये बोलेगा कि वन लाख फोर्टी है जो कि टू लाख फोर्टी के अंदर आ रही है और वन लाख सिक्सटी है वो भी टू लाख फोर्टी के अंदर आ रहा है, क्योंकि अलग अलग है, अलग अलग नहीं है। यहाँ पे देखिए बोल रहा है एग्रीगेट ऑफ रेंट पेड, तो टोटल मिला के इसका मतलब क्या हो गया, बिल्डिंग का रेंट और मशीनरी का रेंट दोनों को मिला के एग्रीगेट जो है वो टू फोर्टी से कम होना चाहिए, टू फोर्टी या उससे कम होना चाहिए। देखिए बोल रहा है पेड और क्रिएटेड लेस देन और equal to two forty during a financial year to a person. तो अगर मिस्टर ए ने दो लाख चालीस हज़ार उससे कम रेंट दिया है दोनों का मिला के, तब जाके वो TDS नहीं काटेगा। लेकिन अगर उससे ज़्यादा का दिया है तो वो TDS काटेगा, मतलब सामने वाले की इनकम पर TDS कटेगा। अभी मैंने उल्टा बोल दिया था कि जनरली इसकी हो गई इनकम, इनकम नहीं इसके लिए खर्चा है और इसके लिए इनकम है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि तीन लाख का रेंट बना जिसमें से एक चालीस बिल्डिंग का और एक साठ मशीनरी का है, तो टोटल मिला के कितना हो गया तीन लाख। तो इसलिए TDS कटेगा क्योंकि वो दो लाख चालीस से ज़्यादा का आ रहा है, ठीक है। तो एग्रीगेट लेंगे, अलग अलग नहीं लेंगे। फिर देखिए इसी तरीके से बोल रहा है रेंट पेड टू गवर्नमेंट। जैसे देखिए एक्स वाई जेड लिमिटेड की बात कर रहा है, इसकी जगह मैं बोलता कि अगर मिस्टर ए ने गवर्नमेंट को रेंट पे किया, एक मिनट, ये देखिए मैंने लिख दिया गवर्नमेंट, तो मिस्टर ए ने गवर्नमेंट को रेंट पे किया, लोकल अथॉरिटी को पे किया, स्टेचुटरी अथॉरिटी को रेंट पे किया, तो उस केस में TDS का पार्ट काटने की जरूरत नहीं होती क्योंकि गवर्नमेंट से टैक्स नहीं लेंगे, ऐसे बोला जा सकता है। फिर देखिए ऑब्लिक में क्या हो गया, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, अगर इसको भी रेंट पे किया है, अगर मिस्टर ए ने रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट जो कि एक बिजनेस ट्रस्ट है, ये ट्रस्ट है याद रखना, तो बिजनेस ट्रस्ट है, अगर उसको पे किया है तो उस पर भी TDS नहीं कटेगा। कह रहा है when TDS can not be made, तो दोनों पॉइंट मैंने बता दिए, जनरली आप ये पढ़ोगे और ये पढ़ोगे, एक ही है सेम, पढ़ के देख लेना। देखिए बोल रहा है where rent is created और paid to a business trust being a real estate investment trust बताया, in respect of any real estate asset refer to in section ten sub section twenty three F C A own directly by such business trust, ठीक। तो उस बिजनेस ट्रस्ट को आप रेंट पे कर रहे हो, क्यों? क्योंकि उसने आपको क्या कर रखी है, बिल्डिंग रेंट पे दे रखी है, ठीक। तो आप रेंट का पेमेंट कर रहे हो तो आपको TDS काटना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे TDS काटने की जरूरत नहीं है क्योंकि पर्टिकुलर अलग से बता रखा है कि इनके लिए TDS काटने की जरूरत नहीं है, इन दोनों के लिए, अगर आप गवर्नमेंट को पे कर रहे हो और अगर आप रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट को पे कर रहे हो। अदर पॉइंट में क्या बोल दिया, payment by individual reimburse by the company. देखिए बोल रहा है कि कंपनी के एम्प्लॉय होते हैं, ऑडिटर, कंसल्टेंट ये होते हैं, तो वो जनरली क्या होता है, उनको होटल के खर्चे मिल जाते हैं, कहने का मतलब किसी होटल में रहते हैं वो, और जो उसका खर्चा होता है जितना भी उसका रिम्बर्समेंट कंपनी द्वारा कर दिया जाता है, तो जनरली उस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होता। कह रहा है where an employee or an individual representing a company like a consultant, auditor etcetera make a payment for hotel accommodation directly to the hotel. तो इसका मतलब क्या है, उस एम्प्लॉय ने, ऑडिटर ने, कंसल्टेंट ने क्या करा, डायरेक्टली होटल को पे कर दिया। उस केस में जो उसका रिम्बर्समेंट है वो कौन कर रही है, कंपनी कर रही है, ये बोल रहा है। तो उस केस में बोला the question of tax deduction at source would not normally arise except where he is covered under section 44 AD। किसको छोड़ के, अगर जो पेमेंट कर रहा है पर्सन वो किस में आता है, 44 AB में आता है, इसका मतलब टैक्स ऑडिट में आता है। This is because it is employee or such individual who makes the payment and the company merely reimburses the expenditure. तो जनरली एक सर्कुलर आया था 30 जुलाई 2002 को, नंबर 5 2002, इसमें यही बोल दिया था कि जनरली इस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होगा, कि अगर कोई पर्सन जो कि कंपनी का एम्प्लॉई है वो होटल के खर्चे एकोमोडेशन के पे करता है और उसको कंपनी रिम्बर्स कर देती है, तो जनरली वो टैक्स ऑडिट के दायरे में नहीं आता क्योंकि वो सिंपल पर्सन है, उसका कोई बिजनेस बिजनेस नहीं है। लेकिन अगर उसका बिजनेस ये होता, इंडिविजुअल टैक्स ऑडिट में आता और कंपनी उसको पे कर रही होती, कहने का मतलब रिम्बर्स कर रही होती और उसने होटल का खर्चा पे किया होता, तो तब जाके TDS का पार्ट अप्लाई हो जाता। लेकिन टैक्स ऑडिट में है ही नहीं तो TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होगा। वैसे ही बोल रहा है कि जनरली देखिए अभी हम किसकी बात कर रहे थे, रेंट की बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे अगर लमसम लीज प्रीमियम आ गया, और या बोल दिया कि one time upfront lease charges आ गया, तो इस केस में भी TDS का पार्ट अप्लाई नहीं हो पाता। कह रहा है which are not adjustable against periodic rent paid और payable for acquisition of long term lease hold rights over land और any other property are not payment in nature of rent within the meaning of section 194I। तो देखिए इसको बोल रहा है कि इसको 194I के अकॉर्डिंग रेंट के जो डेफिनेशन है या मीनिंग है या नेचर ऑफ रेंट है उसके अकॉर्डिंग नहीं लिया गया, क्योंकि एक साथ पूरा का पूरा प्रीमियम पे हो गया 20 साल का 25 साल का, तो उसको पीरियोडिक रेंट के अगेंस्ट एडजस्ट नहीं किया जा सकता, इसलिए इसको रेंट की मीनिंग में नहीं लिया जा रहा और इस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होगा। Therefore such payment are not liable for TDS under section 194I। Where the share of each co owner is known, ये बोल रहा है कि अगर हर को ओनर का शेयर पता है तो limit of rupees two lakh forty thousand is applicable to each co owner separately, अलग अलग होगी। फिर देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि एक एग्जाम्पल दे रखा है, Mrs Indira a landlord derived income from rent from letting a house property to Messrs Weber Corporation Limited और रुपीज़ वन लाख पर मंथ। देखिए यहाँ पे बोला मिसेस इंदिरा लैंडलॉर्ड है जिसने इनकम डिराइव की from rent from letting a house property to Messrs Weber Corporation Limited और rupees one lakh per month. She charge GST at the rate 15% on lease rent charges. Calculate TDS to be made by Messrs Weber Corporation Limited on payment made to Mrs Indira. अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पेई कोई भी हो सकता है, पेई रेसिडेंट पर्सन है, तो यहाँ पे पेई कौन है, मिसेज इंदिरा। पेयर कौन है, डिडक्टर कौन है, मैसर्स वेबर कॉर्पोरेशन, क्योंकि उसने रेंट क्या है दिया है। अब उसने कितना दिया, एक लाख रुपए पर मंथ तो ये दिया और साथ में पंद्रह परसेंट जी एस टी भी दी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जीएसटी पे तो टैक्स लगेगा नहीं, जीएसटी पे तो TDS लगेगा नहीं, तो किस पे लगेगा, वन लाख इंटू ट्वेल्व, ट्वेल्व लाख, और आपको पता है कि ट्वेल्व लाख टू फोर्टी से ऊपर आ रहा है, तो इसका मतलब एग्जेम्प्ट भी नहीं है, तो ट्वेल्व लाख पर TDS कट जाएगा। तो यहाँ पे यही बात कर रहा है, GST paid by tenant does not partake the nature of income of the landlord, the landlord only act as a collecting agency for collection of GST. तो इसका मतलब क्या हो गया, जो मिसेज इंदिरा है वो तो जीएसटी जो कलेक्ट कर रही है वो जनरली क्यों कलेक्ट कर रही है, क्योंकि वो गवर्नमेंट में जमा करानी है, तो उस पर TDS का पार्ट अप्लाई नहीं होगा। Therefore TDS under section 194I would be required to made on the amount of rent paid और payable excluding GST, that is TDS under section 194I on rupees twelve lakh only, one lakh into twelve, तो ट्वेल्व लाख का टेन परसेंट कितना हो जाएगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। क्योंकि किसकी बात कर रहा है, हाउस प्रॉपर्टी की बात कर रहा है, और बिल्डिंग पे कितना है आपने देखा होगा ऊपर टेन परसेंट है। प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट में कितना है, टू परसेंट, याद रखना बिल्डिंग फर्नीचर फिटिंग पे टेन परसेंट है, प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट में टू परसेंट है। देखिए एग्जाम में आ जाता है, और ये भी याद रख लेना कि जीएसटी इसमें इंक्लूड नहीं की जाएगी, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद जो आएंगे पार्ट, मैंने क्या बताया था कि मैं फोर्टी, फोर्टी फाइव मिनट अराउंड इतनी ही वीडियो बनाऊंगा, इतने ही मिनट की वीडियो बनाऊंगा, उससे ज़्यादा नहीं बनाऊंगा, जिसमें आपके पाँच पाँच छः छः सेक्शन कवर होते जाएंगे। अब देखिए अगला पार्ट आएगा वन नाइन्टी फोर आई ए का, फिर इसके बाद वन नाइन्टी फोर आई बी, जिसमें आप देख सकते हैं कि कुछ अमेंडमेंट भी आपको मिल जाएंगे, कुछ नए भी आपको मिल जाएंगे। जैसे मैं आपको बताऊं तो नए कौन से हैं, जैसे एल ए है, एल बी है, देखिए वो तो आगे मिलेंगे क्योंकि मैंने लिखे हुए हैं वैसे तो। न्यू देखिए जैसे 194M ये न्यू आ गया, 194N new आ गया। तो कुछ मैंने न्यू भी कवर किए हैं जिससे क्या हो सकता है कि ये एग्जाम में आ सकते हैं, तो इसलिए मुझे इसके सारे पॉइंट कवर करने पड़ गए। इस वजह से इसके 32 से 33 पेजेस हो गए। अगर मैं छोड़ना चाहूँ तो बहुत सारे पॉइंट छोड़ सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि अगर मैं कोई पॉइंट छोड़ दूंगा तो क्या पता वो एग्जाम में आ जाए, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी, इसलिए पर्टिकुलर मैं सारे प्रोविजन इसके कवर करा रहा हूँ। ओके, तो आपको क्या करना है, जो एम सी क्यूज दूंगा उसको प्रैक्टिस करती रह, करते रहनी है। जो थ्योरेटिकल पार्ट है उसको देखना है, दो तीन बार देखिए तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा। वीडियो एक बार ही देखिए, लेकिन जो पीडीएफ का पार्ट है उसको दो बार तो कवर कीजिए, जिससे क्या होगा एग्जाम में आपको आसानी होगी, कॉन्सेप्ट समझने में आपकी क्या होगी, दिक्कत नहीं होगी, और एम सी क्यूज भी आराम से जल्दी से कर पाओगे। मैंने क्या बताया, रेफरेंस बुक अगर आपके पास है कोई भी अरिहंत ट्रूमैन की, तो उसमें से भी देखिए। अगर जो प्रोविजन चेंज हो जाते हैं, आपको लगता है कि इसमें दिक्कत है, तो उसको गूगल से सर्च कीजिए, क्योंकि पर्टिकुलर प्रोविजन तो मैंने बता दिए, लेकिन तब भी आपको लग रहा है तो एक बार गूगल से सर्च कीजिए। अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आपको बहुत सारे पॉइंट मिल जाएंगे आराम से। ठीक है, तो इस तरीके से सॉल्व करते रहिए। और आपको पता है कि एग्ज़ाम जो होगा वो कभी भी हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है। तो देखिए कभी भी हो उससे पहले ही हमारे पास तैयारी होनी चाहिए, तो साथ साथ कीजिए, क्योंकि देखिए वीडियोज़ कितनी सारी है मेरी, फर्स्ट की भी है, सेकंड की भी है, Accounting Auditing की 97 है। तो जनरली मैं आपको क्या कर रहा हूँ कि एक तरीके से अनलिमिटेड टाइम के लिए दे रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप प्रैक्टिस ना करें। तो अब मैं क्या करूँगा कि अगर आप ऐसे प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो जनरली मैं 10-10 15 दिन के लिए आपको वो वीडियोज़ प्रोवाइड करूँगा, रेगुलर वीडियो प्रोवाइड नहीं करूँगा, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो। प्रैक्टिस कीजिए तब जाके आपको वीडियोज़ क्या होगी, परमानेंट टाइम के लिए मिलती रहेगी। कहने का मतलब जितना आपका पीरियड है उसके लिए। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए thank you.